दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक यूनिक प्रोडक्ट के बारे में बताने वाला हूँ iGear कंपनी की तरफ से। ये है iGear super fan. इस प्रकार का दिखता है और ये है वो फ़ैन। ये एक portable fan है जिसे आप तकरीबन 3.2 फीट तक एक्सपैंड कर सकते हैं। इसे आप घर में या फिर ऑफिस में यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी काम की चीज़ है और इस वीडियो में मैं आपको इस प्रोडक्ट के बारे में अधिक जानकारी देने वाला हूँ। सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते रहिए। तो ये देखिए, ये है iGear super fan. ये एक portable fan है जो बॉक्स पैकिंग है। देख सकते हैं कि काफ़ी कॉम्पैक्ट है। इस portable fan का हाइट जो है इसे आप एडजस्ट कर सकते हैं। Rechargeable बैटरी के साथ में आता है, 180 डिग्रीज एंगल एडजस्टमेंट सपोर्ट करता है और वर्किंग टाइम बैटरी पर तकरीबन 12 घंटे का है। अब ये जो डिटेल्स है ये बॉक्स के ऊपर क्लियरली मेंशन किया हुआ है और ये जो बॉक्स है इसके साइड पर भी इंफॉर्मेशन दिया हुआ है इसे आप किस प्रकार से यूज़ कर सकते हैं। ये USB port के साथ में भी आता है, तो आप अपने स्मार्टफोन को भी इसके साथ में चार्ज कर सकते हैं और यहाँ से आपको आइडिया मिल जाता है कि ये जो प्रोडक्ट है इसे आप किस प्रकार से यूज़ कर सकते हैं। Adjustable height के साथ में आता है और यहाँ पर और एडिशनल डिटेल्स दिया हुआ है। फोर स्पीड फंक्शंस है, साइलेंट ऑपरेशन, USB port और फोर ब्लेड fan. तो चलिए मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। ये लीजिए, बॉक्स को मैं खोल देता हूँ और जो प्रोडक्ट है उसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। तो ये लीजिए, जो फ़ैन है इसे मैं बाहर निकालता हूँ। अंदर ये केबल दिया हुआ है, USB to micro USB data cable है। इसमें जो बैटरी है उसे चार्ज करने के लिए। और ये जो फ़ैन है ये देखिए, इस प्रकार से इसे पैक किया हुआ है। इसे मैं बाहर निकाल देता हूँ। काफ़ी कॉम्पैक्ट टाइप का बॉक्स पैकिंग है, लेकिन ये जो फ़ैन है इसका जो साइज़ है ये मुझे लगता है कि ओके टाइप का है। जो एयर डिलीवरी है उसमें प्रॉब्लम तो नहीं होने वाला है। तो ये देखिए, इस प्रकार का है ये फ़ैन, बहुत ही कॉम्पैक्ट सा फ़ैन है और बॉक्स में मुझे ये जो केबल है इसके अलावा ये फ़ैन दिख रहा है। इसके अलावा चेक करते हैं कि बॉक्स में कुछ और चीज़ है या नहीं। ये देखिए, यूज़र मैनुअल इसमें दिया हुआ है जिसमें आपको इस प्रोडक्ट के बारे में एडिशनल जानकारी मिल जाएगी। तो ये देखिए, इस प्रकार का है ये फ़ैन। इसकी जो बॉडी है ये प्लास्टिक की बनी हुई है। चार ब्लेड्स हैं फ़ैन के और इसे अच्छी तरीके से प्रोटेक्ट किया हुआ है। अब इस फ़ैन को अगर मैं यहाँ पर टेबल पे रखूँ और इसे पुश करने की कोशिश करूँ तो ये मूव नहीं हो रहा है, इसलिए क्योंकि नीचे की तरफ रबर पैडिंग दिया हुआ है। ये देखिए, तीन रबर पैडिंग दिया हुआ है तो बढ़िया सा ग्रिप भी मिल जाता है। और यहाँ पर कुछ और जानकारी दिया हुआ है, टेक्निकल जानकारी। यहाँ पर ओपन लिखा हुआ है और यहाँ पर क्लोज लिखा हुआ है। तो चलिए इसे मैं खोलने की कोशिश करता हूँ, लेकिन उसके पहले ये जो पोर्ट्स है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर USB port दिया हुआ है और साथ में माइक्रो USB port दिया हुआ है। USB port का उपयोग करके आप एडिशनल डिवाइसेस हैं जैसे कि आपका स्मार्टफोन है उसे आप चार्ज कर पाएंगे। और ये जो माइक्रो USB port है इसका उपयोग करके इसमें जो बैटरी है उसे आप चार्ज कर पाएंगे। तो चलिए मैं इसे खोलता हूँ। यहाँ पर इस प्रकार से ये खुल जाता है।
काफ़ी कॉम्पैक्ट टाइप का फ़ैन है और बटन्स यहाँ पर अंदर की तरफ दिया हुआ है। इसे अगर आप चाहें तो इस प्रकार से भी ये देखिए सेटअप कर सकते हैं। वैसे इसका जो एंगल है आपको जैसा एंगल चाहिए वैसा आप इसे सेटअप कर सकते हैं। और ये एक्सटेंशन रॉड के साथ में आता है, यहाँ पर एक्सटेंशन रॉड दिया हुआ है। तो इसे मैं पुल करता हूँ, ये देखिए इस प्रकार से ये खुल जाता है। इनफैक्ट मैं आपको फुल्ली ओपन करके बताने वाला हूँ, लेकिन फ़िलहाल मैं इसे इस साइज़ पर रखता हूँ और इसे थोड़ा सा यहाँ पर इस प्रकार से बेंड कर देता हूँ ताकि आपको ये अच्छी तरीके से दिख जाए। ये देखिए, तो यहाँ पर जो बटन दिया हुआ है अगर मैं इसे प्रेस करूँ, प्रेस करके होल्ड करूँ तो ये देखिए जो फ़ैन है ये ऑन हो गया है। जो आवाज़ है ये काफ़ी कम है। इनफैक्ट मैं थोड़ा सा नज़दीक जाता हूँ ताकि मेरा जो माइक्रोफोन है इसे पिकअप करे, जिससे आपको थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाएगा कि जो फ़ैन की आवाज़ है कैसी है। ये देखिए, अब ये फ़िलहाल तो स्पीड नंबर वन पे चल रहा है। यहाँ पर अगर आप देखें तो नंबर्स दिया हुआ है। इसे फिर से प्रेस करूँ, अब ये टू नंबर स्पीड पे चले गया है। फिर से इसे प्रेस करूँ, थ्री नंबर स्पीड, और जो फ़ैन है ये फास्ट हो गया है और आप जो आवाज़ है उसे भी अब सुन पा रहे होंगे। और एक और ऑप्शन है, ये देखिए ये अब ये जो मोड है मुझे लगता है कि ये ब्रीज मोड है। ये देखिए ऑटोमेटिकली जो फ़ैन है ये स्लो हो जाता है और फिर फिर से फास्ट हो जाता है। तो ये एक यूनिक टाइप का मोड यहाँ पर दिया हुआ है। तो चार स्पीड इससे आप कंट्रोल कर सकते हैं और इसे प्रेस करके होल्ड करेंगे तो ये ऑफ हो जाएगा। ये देखिए अब ये ऑफ हो गया है। तो काफ़ी कॉम्पैक्ट सा फ़ैन है और अगर आप ऐसी जगह पर रह रहे हैं जहाँ पर अक्सर पावर फेलियर होता है तो आप इस प्रकार के डिवाइस का उपयोग कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये देखिए यहाँ पर एक लॉक सिस्टम दिया हुआ है। ये देखिए अब ये अनलॉक हो गया है। ये जो रॉड है ये देखिए इस प्रकार से बेंड हो जाएगा, तो आप इस प्रकार से इसे लॉक कर सकते हैं। ये देखिए अब ये लॉक हो गया है, इतनी आसानी से गिरने वाला नहीं है। फिलहाल तो मैं इसे स्ट्रेट रखता हूँ और इसे मैं लॉक कर देता हूँ ताकि ये गिरे नहीं। ये देखिए अब ये लॉक हो गया है। तो अब सवाल ये आता है कि ये जो फ़ैन है ये कितना एक्सटेंड होता है। ये देखिए मैंने इसे फुल्ली एक्सटेंड किया हुआ है और इस प्रकार का साइज़ है। ये देखिए फीट की अगर बात करें तो ये जो फ़ैन है ये तकरीबन 3.2 फीट के आसपास एक्सपैंड होता है। तो ये देखिए जो फ़ैन है इसे आप इस प्रकार से भी यूज़ कर सकते हैं और जो एंगल है फ़ैन का उसे आप चेंज कर सकते हैं, आपको जैसा चाहिए वैसा आप सेट कर सकते हैं। तो ये जो portable fan है ये काफ़ी सिचुएशंस में काम में आ सकता है। इस प्रोडक्ट को चार्ज करने के लिए आपको तकरीबन 4.5 आवर्स के आसपास लग जाएंगे और तकरीबन 12 घंटे का यूसेज टाइम आपको मिल सकता है। सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि ये जो प्रोडक्ट है आप कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। ऑफकोर्स इसे आप एज अ फ़ैन की तरह यूज़ कर सकते हैं और मैं खास करके ये जो प्रोडक्ट है इसे मेरे जो पीसी है उसके साथ में यूज़ करने वाला हूँ, क्योंकि मेरा जो पीसी है वो ज़्यादा हीटअप होता है और वहाँ पर भी मैं मेरा जो सीलिंग फ़ैन है उसका उपयोग करता हूँ। तो ये जो फ़ैन है एक तरह से साइलेंट है और इसका जो एंगल है जो मेरा सीपीयू है उसके पास सेट कर सकता हूँ ताकि जो सीपीयू है वो ठंडा रहे। खास करके जब मैं वीडियो एडिटिंग करता हूँ, 4K video editing, तो जो सीपीयू है वो ज़्यादा हीटअप हो जाता है। तो ये जो फ़ैन है मेरे सिचुएशन के लिए काफ़ी काम में आ सकता है। वैसे अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो ये अमेज़ॉन पर अवेलेबल है। उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसका प्राइसिंग है तकरीबन दो हज़ार रुपये के आसपास। वैसे इसमें 5000 mAh की बैटरी है। आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा इसके बारे में कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।